Hello everyone and welcome to this session. और आज इस सेशन पे हम Full-Stack Development के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन आज करेंगे। तो इस सेशंस उन सभी के लिए है जो कि इस समय पर अपने कॉलेजेस में हैं, या फिर अगर आप कोडिंग की बिगनिंग आप कर रहे हैं, आप किसी कंपनी पे एज ए प्रोफेशनल की तरह काम कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए सेशंस बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इस सेशन पे आपको एक रोड मैप में आपको दूंगा कि अगर आप Full-Stack Developer बनना चाहते हैं तो आपका रोड मैप क्या होना चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें आपको पहले पढ़ना है, कौन-कौन सी चीज़ें आपको स्किप कर सकते हो। But because Full-Stack Development का जो सिलेबस है वो बहुत लेंदी है, तो लगभग ट्वेंटी से ज़्यादा मॉड्यूल्स आते हैं, अ, जैसे जावा है, एसक्यूएल है, JavaScript है, एचटीएमएल है, उसके अलावा भी बहुत सारे मॉड्यूल्स आते हैं। अब जब आप Full-Stack Development आप बनना चाहते हैं तो आप पाइथन से भी कर सकते हैं। You can have full stack development for uh, with by using Java. Maybe you want to be for a iOS developer और maybe you want to be a Android developer, तो उन सभी के लिए एक Full-Stack Developer आप वहाँ से बन सकते हैं। तो फुल स्टैक का मतलब क्या है? मतलब फुल स्टैक का मतलब क्या होता है कि जब आप let suppose I want to make a website, तो आपको फ्रंट एंड से लेकर बैक एंड तक हर चीज़ें आपको पता होना चाहिए, then only you can become a full stack developer. और जो सैलरीज होती है Full-Stack Development की वो काफ़ी अच्छी होती है, that is very very high. और इस समय पर you know industry में बहुत सारी चीज़ें इस समय पर चल रही है, जैसे आ, कुछ लोग हैं मशीन लर्निंग कर रहे हैं। So in the same way, but again overall जो Full-Stack Development है एक बहुत ही एक करियर जो है बहुत ही अमेजिंग होती है, बट इसकी मेहनत भी बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो आज इस सेशन में मैं आपको एक ओवर मैप, मैं आपको रोड मैप मैं आपको दे रहा हूँ कि कैसी चीज़ें आपको यहाँ से पढ़नी चाहिए। अब इवन दो अगर आपने बीटेक किया है फ्रॉम कंप्यूटर साइंस और any other branch, then still you can be a full stack developer. अगर आपने बीए किया है तब भी आप Full-Stack Developer आप बन सकते हैं। अगर आपने बीकॉम किया है, बीकॉम, एमकॉम, कुछ भी आपने किया है, डजेंट मैटर, राइट। अगर आपको ये सभी मॉड्यूल्स अगर आपने पहले से पढ़ा है, उसके साथ साथ आप इसको सॉफ्टवेयर को आप यूज़ किया है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है, then maybe you will be able to be a full stack developer. अब देखो क्या क्या चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए। देखो सबसे पहले तो आपको एक If you have some experience for coding तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। जैसे हम लोगों ने सबसे पहले Full-Stack Development से पहले अगर आपने बीटेक किया होगा तो बीटेक फर्स्ट ईयर में कई लोगों ने पाइथन पढ़ा है, कुछ लोगों ने सी प्रोग्रामिंग पढ़ी है। तो एक जो strong fund foundations of coding is very very important, जो इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने जैसे सी किया है, सी किया है, आपने सी प्लस प्लस किया है, सो दैट्स your set, आप ऑलरेडी सेट हो उस चीज़ के लिए। अगर आपने पाइथन किया है then also you you will be already set to be a full stack developer. तो क्या क्या पढ़ना चाहिए, क्या क्या कवर होना चाहिए, तो let us start one by one. तो Full-Stack Development में मेजरली तीन से चार अलग अलग मॉड्यूल्स जो है, मेजरली जो सबसे बड़े मॉड्यूल्स होते हैं वो आपको हमेशा पढ़ने हैं। जैसे फ्रंट एंड, फ्रंट एंड के लिए आपको javascript आपको पता होना चाहिए, आपको HTML आपको पता होना चाहिए, सी एस एस आपको पता होना चाहिए, रिएक्ट आपको होना चाहिए। तो वो फ्रंट एंड में आपको चीज़ें कवर होनी चाहिए, ये पता होना चाहिए आपको। उसके अलावा बैक एंड के लिए आपने से पी एच पी आपने पढ़ी पढ़ा है, एस क्यू एल आपने पढ़ा है, NoSQL आपने पढ़ा है, तो वो सभी डेटाबेस का पार्ट है, right. That's I think so sorry that's a part of database. और बैकएंड के लिए भी uh, कुछ मॉड्यूल्स हैं, जैसे आप जावा कर सकते हैं, पी एच पी आप कर सकते हैं, uh, इसके अलावा आप पाइथन आप यूज़ कर सकते हैं, तो बैकएंड का कुछ पार्ट है। उसके अलावा आप DevOps के कुछ कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए, या फिर अगर आप मोबाइल ऐप डेवलपमेंट के बारे में कुछ मॉड्यूल्स आपको पता है, जैसे एंड्रॉयड के लिए आपने यूज़ किया है, आईओएस के लिए आपने यूज़ किया है, तो ये सभी क्या है, these are basically total five modules, these are major big modules. तो कौन कौन से हैं? सबसे पहले फ्रंट एंड, दूसरा बैक एंड, तीसरा databases, fourth will be DevOps and the fifth will be mobile app development. तो अब let me explain कि अगर आप let suppose I start with Java, अगर मैं जावा से स्टार्ट करते हैं तो क्या क्या मॉड्यूल्स आपको यहाँ से कवर करने चाहिए। तो सबसे पहले चीज़ें आपका स्टार्टिंग जो आपकी होगी, ऑब्वियसली आपने सी प्रोग्रामिंग आपने अगर पहले से पढ़ी है तो the first module that you should cover is Java programming basics, जिसके अंदर आपका फंडामेंटल स्ट्रांग होनी चाहिए, जैसे वेरिएबल्स है, डेटा टाइप्स है, लूप्स है, कंडीशनल लूप ऑपरेटिंग सिस्टम्स मतलब ऊप्स के जो प्रिंसिपल्स है वो आपके काफ़ी स्ट्रांग होनी चाहिए। फिर जो नेक्स्ट मॉड्यूल जो आपको यहाँ से पढ़ते हैं वो है टेस्टिंग एंड version control. ये आपका मॉड्यूल नंबर टू है। इसके अंदर द मेजर फोकस जो आपका रहेगा, जैसे गिट है, ये GitHub है, और किस तरह से आप कोलैबोरेशंस आप कर, कर सकते हैं, ब्रांचिंग, मर्जिंग, पुल रिक्वेस्ट कैसे आप GitHub से आप यूज़ कर सकते हैं। So that is a part of testing and versions control.
The next module that is module number three is data structures and algorithms. और डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट मॉड्यूल है, सबसे इम्पॉर्टेंट मॉड्यूल है। चाहे आप कोई डेटा स्ट्रक्चर्स कौन-कौन से यूज़ कर रहे हैं, जैसे आप ट्री आप यूज़ करते हैं, आप अरेज आप यूज़ करते हैं, लिंक लिस्ट है, these are the part of you know data structures. उसके अलावा यू हैव एल्गोरिथम, जैसे ग्रीडी एल्गोरिथम्स है, सर्चिंग एल्गोरिथम्स है, सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स है, डायनेमिक प्रोग्रामिंग्स है। इसको कैसे आप एम्प्लाई अप्लाई कर सकते हैं। जैसे for example I am using Java, तो जावा के थ्रू आप डेटा स्ट्रक्चर्स को भी यूज़ कर सकते हैं और इवन जावा की यूज़ से आप एल्गोरिथम्स को भी आप यहाँ से सॉल्व किया जा सकता है। तो you have a strong fundamentals of data structures and algorithms. Then you have module number four will be web development के बेसिक्स जो है वो आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। इवन uh, अगर थोड़ी चीज़ें आपको पता भी है ना, मतलब बेसिकली क्या होता है कि you should be able to understand the code, वो आपको एक पता होना चाहिए कि हो क्या रहा है यहाँ से। क्योंकि मेजरली क्या होता है वेबसाइट्स, बहुत सारी कंपनीज में क्या होता है कि जो वेब डिज़ाइनिंग की जो टीम है वो अलग होती है, लेकिन जब आप कोडिंग कर रहे हैं, जब आप पूरा प्लेटफॉर्म को आप बना रहे हैं, तो आपको यू शुड नो अंडरस्टैंड कि ये कैसे काम कर रहा है, तो accordingly you will be able to code properly. ठीक है, जैसे अगर आप कुछ मॉड्यूल्स आप बना रहे हैं विद हेल्प ऑफ जावा, तो जावा से आप कुछ रिक्वेस्ट डाल रहे हैं, अ, किसी वेबसाइट से, अ, एक पेज से, और पेज के अकॉर्डिंगली आप जो आउटपुट आपको लेना है, जो भी न्यू पेज आपको जनरेट करना है, तो you should have a connections दोनों के बीच में कैसे हमें यूज़ करना है। तो बेसिकली जब भी आप Web Development के बारे में क्या पता होना चाहिए आपको, आपको एच टी एम एल के बारे में पता होना चाहिए, आपको सी एस एस के बारे में पता होना चाहिए, आपको Bootstrap के बारे में पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कैसे हम वेबसाइट्स को, अ, जो रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स है उसको कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा कैसे आप यूज़र फ्रेंडली इंटरफेसेस आप बना सकते हैं, तो उसके बारे में आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। तो obviously you have to cover this web development basics, और ये बहुत बड़ा मॉड्यूल नहीं है, ये बहुत छोटा मॉड्यूल है। तो Web Development के जो बेसिक्स है that hardly take like one month for you to finish this modules, चाहे वो सी एस एस है, चाहे वो रिएक्ट है, चाहे वो JavaScript है, वो सभी एक मंथ में आपका मेजरली आप इसको ईजिली स्पेंड कर सकते हैं। तो obviously the second part here जो मॉड्यूल नंबर फाइव है वो JavaScript है। तो मैंने बताया था कि वो एक महीने का पार्ट है, उस एक महीने में आपको H T M L, C S S, Bootstrap, responsive websites, JavaScript, E S six, DOM manipulations, JavaScript के कुछ एडवांस कॉन्सेप्ट है, अजैक्स, अजेक्स है, रिएक्ट है, तो ये सभी क्या है वो सभी फ्रंट एंड का पार्ट है। तो but again you should know all this modules very easily.
और JavaScript में आपके बेसिक से लेकर एडवांस तक JavaScript आपको आनी चाहिए, समझ आना चाहिए कि कैसे इंटरेक्टिवली हम कोड को बना सकते हैं। Next module number five will be ES6 methods, features as well as DOM manipulations. ये पता होना चाहिए about how to make website pages dynamically. तो आप कैसे डायनामिकली वेबसाइट्स को आप बना सकते हैं, uh, उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशंस आपको पता होने चाहिए कैसे चीज़ें काम कर रही हैं। उसी तरीके से you have advanced JavaScript भी आपको यहाँ से कवर होना चाहिए, जैसे एपीआई इंटरेक्शंस कैसे आप कर सकते हैं, या फिर आपके पास असिंक्रोनस JavaScript कैसे प्रोग्रामिंग, असिंक्रोनस प्रोग्रामिंग कैसे काम करता है, क्लोजर्स कैसे पता है, कॉल बैक्स क्या है, वो चीज़ें आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। इसके जो एडवांस टॉपिक्स हैं, ठीक है, जैसे एडवांस टॉपिक्स कौन कौन से थे, clo-, closes, closures, call, call backs, asynchronous programming. तो ये आपका एडवांस टॉपिक्स हैं। उसके अलावा जो फोकस जो एरियाज़ है, जो इंपॉर्टेंट एरियाज़ है, वो है एपीआई इंटरेक्शंस। तो एडवांस JavaScript ऑब्वियसली आपको एडवांस और बेसिक दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। The next will be module number eight, जहाँ पर आपको अजैक्स और बैकएंड इंटीग्रेशंस के बारे में भी आपको यहाँ से पता होना चाहिए। जैसा फोटो भी आप यहाँ से देख भी रहे हैं यहाँ से। तो जैसे जेसन डेटा को कैसे आप हैंडल कर सकते हैं, यानी कि अगेन जेसन डेटा हैंडलिंग और असिंक्रोनस वेब रिक्वेस्ट जो है वो सभी आपकी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। फिर आपके पास web development React JS के बारे में पता होना चाहिए, uh, जैसे कुछ कंपोनेंट्स क्या है, स्टेट मैनेजमेंट क्या है, लाइफ साइकिल मेथड्स क्या है, वो पता आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा जो ओवरव्यू में बेसिकली you have JavaScript की जो लाइब्रेरी है कैसे काम करती है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो this is like kind of very important part, ठीक है, जिसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो ये जो तीन चार चीज़ें थी, जैसे आपको बताया ना कि H T M L, JavaScript, DOM manipulations और जेएसएक्स और React JS, ये सभी फ्रंट एंड का पार्ट है। और जो एस क्यू एल और आर डी बी एम एस जो है, these are your back end, ठीक है। बैक एंड का इन द सेंस कि कैसे आप डेटा को आप यहाँ से डाल सकते हैं और पुश कर सकते हैं, ठीक है। उसके अंदर आप एस क्यू एल पढ़ेंगे, माई एस क्यू एल पढ़ेंगे, पोस्ट ग्रे एस क्यू एल है, नो एस क्यू एल है, तो this is a part of S Q L, ठीक है। Obviously this is the example of no S Q L. तो this is module number eleven, तो ये आपको पढ़ना है यहाँ से। Then you have module number twelve. तो बेसिकली क्या है कि जैसे आपने जावा पढ़ा है, राइट, तो you have basic जावा, उसके अलावा एडवांस जावा, उसी तरीके से आपके पास स्प्रिंग कोर आपके पास आएगा और फिर आएगा स्प्रिंग बूट। अब generally these are जो स्प्रिंग बूट जो है this is like आप रैपिड डेवलपमेंट के लिए आप स्प्रिंग बूट को आप जनरली आप यहाँ से यूज़ करते हैं। और ये जावा बेस्ड है ऑब्वियसली, तो you should have a basic of Java. Java आपको पता होना चाहिए, then only you will be able to study which is Spring Core and then you study Spring Boot. तो जैसे स्प्रिंग कोर के अंदर आप डिपेंडेंसी इंजेक्शंस आप पढ़ते हो, REST APIs आप पढ़ते हो और माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर्स आप यहाँ से पढ़ते हो। और जो उसका Spring Framework कैसे काम करता है वो आपको पता होना चाहिए, because Spring Framework अगर आपको पता है then you can move on to the advance which is Spring Boot. और ये बहुत बड़ी चीज़ें नहीं है, अगर आप इसका सिर्फ बैकग्राउंड पढ़ना है तो that hardly like 1 week और 2 वीक्स, uh, Spring, uh, Framework के बारे में पढ़ने में टाइम लगता है। और, uh, फिर उसके बाद स्प्रिंग बूट आप पढ़ते हैं, पहले स्प्रिंग कोर फिर स्प्रिंग बूट, ठीक है। Then the module number 13 will be data access and service layers, जहाँ पर ओ आर एम को यूज़ करते हैं, हाइबरनेट्स पढ़ते हैं, सर्विस लेयर्स पढ़ते हैं, उन सब के लेयर्स कैसे काम करती है, बेसिक बिजनेस कैसे काम करता है, डाटा हैंडलिंग प्रैक्टिसेस कैसे करते हैं, तो वो प्रैक्टिसेस जो है वो चीज़ें आपको यहाँ से बताना चाहिए। Then module number 14 will be micro service designs, और जिसके डिज़ाइन प्रिंसिपल्स भी आप यहाँ से पढ़ते हो, ठीक है, अ, कि कैसे आप आर्किटेक्ट माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर कैसे आप बना सकते हैं, ठीक है, उसके बेनिफिट क्या है, उसके चैलेंजेस क्या है, वो पता होना चाहिए। Then module number 15 will be REST and controller layers जो है आप यहाँ से पढ़ते हो, इसमें इन डेप्थ लर्निंग करते हो, RESTful service and H T F S methods के आप पढ़ते हो। उसके अलावा A P I end points and request mapping आप पढ़ते हो यहाँ से। और इसके बेसिकली इस, इस मोर अबाउट की प्रैक्टिस, राइट, इसके लिए आपको पढ़ना होगा, कोडिंग के कुछ सेशंस आपको लेने, लेने पड़ेंगे। उसके अलावा प्रैक्टिस इंप्लीमेंटेशन कैसे काम करती है, तो this is something that you should know. Then we have A O P, exceptions handling and security. Now because obviously आप एक back end base, base, D B M S, उसके अलावा आपका कोड, स्प्रिंग बूट आप कर चुके हो। Now next module is about no security, चाहे वो हैंडलिंग Application Security की बात है या फिर एक्सेप्शन हैंडलिंग की बात है, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए यहाँ से। uh, कुछ, uh, एडवांस, uh, कुछ कॉन्सेप्ट है जो आप पढ़ते हो, जैसे Security स्टैंडर्ड में ओ डब्ल्यू ए एस पी जो है वो आपके पास यहाँ से आता है। तो this is something that you should, uh, cover in this modules, ठीक है।
Next module number 17 will be your service discovery and inter service communications जो आप यहाँ से करते हो। और कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जो आप यहाँ से यूज़ करते हो, जैसे इरेका है, कंसोल है, या फिर मैसेज क्वेरीज हैं, ये आप यहाँ से पढ़ते हो इसके अंदर ही। फिर मॉड्यूल नंबर 18 में आपके पास डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स जो है आप यहाँ से पढ़ते हो। इसमें आप ये पढ़ते हो कि कैसे हम कॉन्सेप्ट्स की जो स्केबिलिटी, मतलब जो सिस्टम जो है उसको कैसे स्केल आप कर सकते हो, स्केलेबिलिटी आप यहाँ से पढ़ते हो। अगर कुछ फॉल्ट है तो फॉल्ट टेरेंस टॉलरेंस आप कैसे करते हो, right. In a distributed system, this is the part of distributed systems, right. कुछ टूल्स हैं जो आप यहाँ से पढ़ते हो, जैसे कॉफका है या फिर जू कूपर है, इससे कुछ टूल्स से आप यहाँ से पढ़ते हो, right. This is very advance systems, advance modules हैं ये सभी। Then module number 19 will be solid principle design patterns जो है वो आप यहाँ से पढ़ते हो, जिसमें आपके सॉलिड प्रिंसिपल्स आप पढ़ते हो, राइट, टीचिंग सॉलिड प्रिंसिपल्स और ऊप्स डिज़ाइन पैटर्न जो है वो आप यहाँ से पढ़ते हो। उसके अलावा रियल वर्ल्ड रियल वर्ल्ड के कुछ सिनेरियोज़ हैं, उसके कुछ एक्सप्लेनेशंस हैं। मतलब कहने का मतलब क्या है कि आप कुछ ऑलरेडी मॉड्यूल पहले से बना हुआ है और कैसे हम उसको रियल वर्ल्ड में कैसे हमने उसको इम्प्लीमेंट किया गया है वो आप यहाँ से करते हो। फिर द मॉड्यूल नंबर 20 जो आप यहाँ से पढ़ते हो सिस्टम डिज़ाइंस, जिसमें System Design फंडामेंटल जो है वो यहाँ से पढ़ते हो इसके अंदर। और फिर यहाँ से now after studying this system designs, यानी कि 20 मॉड्यूल्स करने के बाद आप यहाँ से मॉक इंटरव्यूज़ की तैयारी आप यहाँ से कर सकते हो। आप प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है वो आप यहाँ से पढ़ते हो, then you will be able to move on, right. मतलब आप, आप obviously you can crack any interviews. But इसके अलावा भी कुछ एडवांस कॉन्सेप्ट जो है वो थोड़े से आपको यहाँ से पता होना चाहिए, जिससे आपको बेनिफिट ऑब्वियसली मिलेगा ही। जैसे DevOps है, DevOps के अंदर आपको सी आई सी D प्रिंसिपल्स या फिर जेकिन्स, Docker, कुबरनेट्स के बारे में पता होना चाहिए आपको। और you have to practical accept accepts accepts भी, भी आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मेरे स्पीच का इशू है तो कई बार वर्ड में निकल पता नहीं पा रहा हूँ। तो अगेन DevOps का जो ओवरव्यू है, राइट, ओवरव्यू चीज़ें कैसे काम करती है वो भी पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको बहुत इन डेप्थ आपको जाना है, बट ठीक है, मतलब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि मॉड्यूल्स बहुत सारे हैं, जितना विड्थ में आपको पता होगा उतना ही ज़्यादा बेनिफिट आपको यहाँ से मिलेगा। बट आफ्टर सम एक्सपीरियंस आप इन डेप्थ पे भी आप जाके जा सकते हैं, बट एज ए स्टार्टिंग करने के लिए आप ये सारे मॉड्यूल्स पढ़ना ज़रूरी है।
फिर नेक्स्ट आता है आपके पास Application Security जो आप यहाँ से पढ़ते हो, जिसमें कुछ इन डेप्थ मॉड्यूल्स आते हैं जैसे एक्स एस एस या फिर सी एस आर एफ आप यहाँ से पढ़ते हो, या फिर एस क्यू एल इंजेक्शंस पढ़ते हो, और Security के जो रूल्स हैं उसके बेनिफिट क्या होते हैं, उसका यूज़ क्या है वो आप यहाँ से पढ़ते हो, कुछ वल्नरेबिलिटीज़ आप यहाँ से पढ़ते हो। सो दिस इज़ समथिंग वो लास्ट में कुछ एडवांस करने के लिए आप यहाँ से पढ़ सकते हो यहाँ से। और जो लास्ट मॉड्यूल जो आपको यहाँ से पढ़ना चाहिए, ठीक है, दैट इज़ पेनिट्रेटिंग टेस्टिंग और Security स्कैनर्स के कुछ एग्जांपल्स हैं वो आप यहाँ से इधर पढ़ सकते हो, ठीक है। तो कैसे आप वल्नरेबिलिटीज़ को आप प्रिवेंट कर सकते हो, तो this are obviously like 23 modules. अब generally if you want to be a full stack developer तो इसके अंदर लगभग 23 मॉड्यूल्स हैं जो मैं जनरली आपको बता रहा हूँ कि अगर आप want to be full stack development तो आपको सारे मॉड्यूल्स आपको यहाँ से करने होते हैं। अब जनरली क्या होता है कि जब भी आप एज ए डेवलपर्स आप काम करना चाहते हैं तो उसके मल्टीपल लेवल्स आते हैं, जैसे ए एस टी ई आपके पास आता है, अ, उसके अलावा फिर आपके पास एस ई वन एक लेवल है, फिर एस ई टू एक होता है आपके पास, फिर S E, S E three आपका मॉड्यूल्स होता है, मतलब एक, एक, एक हायर पोजीशंस हैं जिसको आप यहाँ से बोलते हो, एंड देन आप लीड, लीड की जो पोजीशन है वो आप यहाँ से पहुँचते हैं। तो बट एनीवेज जो Full-Stack Development की जो सैलरीज है वो भी बहुत अच्छी है, और बट अगेन इसकी जो लेंदी है, जो, जो लर्निंग है बहुत लेंदी है, आपको लगभग 11 महीने से लेकर एक साल आपको लगेगा ये सारा मॉड्यूल्स आपको कवर करने के लिए। But anyways I hope you understand ये सभी जो मॉड्यूल्स हैं कौन-कौन से आपको पढ़ने हैं, किस स्टेप से आपको पढ़ना है, कौन सा पहले कौन सा करना है, कौन सा बाद में आपको कवर करना है, वो सभी चीज़ें मैंने आपको यहाँ से बता दिया है, ताकि ये सब आपकी front end, back end, databases, DevOps और मोबाइल ऐप डेवलपमेंट जो आपकी स्पेशलाइजेशन है आगे, तो वो पांच चीज़ें जो है आपको यहाँ से कवर करेंगे, तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ से मिलेगा। But anyways I hope you like this session. Session आपको अच्छा लगा होगा। Let's meet the next session. Have a good time, till bye and have a good day.